Hello everyone, welcome to our YouTube channel Diksha's Learning Lab और मैं हूं आपकी forensic educator dikshasharma। आज की वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं FACT Plus एग्जामिनेशन जो 2022 में हुई थी, उसका Section A। 2022 के FACT का Section A हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो playlist में जाके आप वो वीडियो देख सकते हैं। आई बटन पे क्लिक करने से आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, तो डायरेक्टली आप गो थ्रू कर सकते हैं। इसके अलावा आप सभी से मैं शेयर कर दूं कि ये forensic physical sciences का क्वेश्चन पेपर है, लेकिन जो फर्स्ट 50 MCQs होंगे वो कॉमन होंगे। वैसे ही कॉमन फर्स्ट 50 MCQ हमने FACT एग्जाम के ऑलरेडी डिस्कस किए हुए हैं। अगर आप तैयारी कर रहे हैं 2024 FACT एग्जामिनेशन की तो आप हमारी क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। कोर्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड हमारी क्लासेस में आपको मिलेंगे recorded video lectures, PDF note, topic wise MCQs और मॉक पेपर्स। सो ये सारी चीज़ें आपको अवेलेबल रहेंगी हमारे ऐप पे, जिसके थ्रू आप कम टाइम पे बहुत ही अच्छे से preparation अपने FACT एग्जाम की कर सकते हैं। So don't forget to join our classes. Okay, so first question पे मूव करेंगे। Section A वाला पोर्शन है aptitude in forensic science. Question number 1 आपसे क्या पूछ रहा है, जो स्टैस ऑटो मेथड होता है उसमें स्टैस का जो फुल फॉर्म है वो किस पर्सन से एसोसिएटेड है। तो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आपको दिए गए हैं जिसमें से करेक्ट आंसर ऑप्शन 3 है, जीन सर्वेस स्टैस। ठीक है, तो इन्होंने ही स्टैस ऑटो मेथड हमें दिया था। अब ये मेथड क्या है ये जान लो, क्योंकि आंसर तो आपको पता चल गया। जो ग्रीन कलर में आपको दिख रहा है, जो इंडिकेटेड है ग्रीन कलर से, वो उसका करेक्ट आंसर है। तो क्वेश्चन के साथ साथ आप करेक्ट आंसर भी देख सकते हैं, लेकिन हमें डिस्कस करना है what is this particular method. तो आप सभी को पता होगा ये पॉइजन एक्सट्रैक्शन के लिए या फिर केमिकल एक्सट्रैक्शन के लिए मेथड हम यूज करते हैं। Basically extraction of alkaloids, extraction of alkaloids, alkaloids extract करते हैं from plant and animal bodies. ठीक है, तो ये पर्टिकुलर मेथड होता है। आपको और क्या चीज़ जाननी है इससे रिलेटेड, जिस भी सब्सटेंस को हम एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं it is digested in alcohol, alcohol का यूज होता है और टार्टरिक एसिड, टार्टरिक एसिड। ठीक है, इसके अलावा जितने भी फैटी रेजिन्स या फिर जो मैट्रिसेस हैं वो प्रेसिपिटेट हो जाते हैं वाटर के साथ और उसको एल्कलाइन बना देते हैं। इसी तरीके से एल्कलाइड क्या हो जाता है, एक्सट्रैक्ट हो जाता है या तो ईथर में या तो क्लोरोफॉर्म में। तो अल्कोहल और टार्टरिक एसिड में हम क्या करते हैं, जो भी, अ, इसे क्या करते हैं, डाइजेस्ट करते हैं, डाइजेशन होता है। यहाँ पर मैं लिख देती हूँ डाइजेशन बेसिकली हमने इन केमिकल्स में उस सब्सटेंस को क्या किया, डाइजेस्ट किया। इसके अलावा जो भी फैटी मटेरियल होता है, एनी फैटी मटेरियल और रेजिन, रेजिनस मटेरियल क्या हो जाता है, प्रिसिपिटेट हो जाता है। तो मैं पीपीटी लिख देती हूँ, पीपीटी का मतलब प्रिसिपिटेट हो जाता है किसमें, एच टू ओ बेस पे, वाटर फ्लूइड में, एंड मेक इट एल्कलाइन। ठीक है, और जो एल्कलॉइड्स हैं वो किस बेस में होते हैं, या तो ईथर के बेस में या फिर अल्कोहल के बेस में एक्सट्रैक्ट होते हैं। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है related to Stas Otto method. Next question पे मूव करेंगे। The headquarter of International Organisation of Standardization is situated in. जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है स्टैंडर्डाइजेशन का, वो कहाँ पे सिचुएटेड है, कहाँ है उसका हेडक्वार्टर? तो उसका हेडक्वार्टर है जिनेवा में। ये आपके जीके का क्वेश्चन है। ठीक है, next question, which of the following techniques is best known for studying gun shot residue? Gun shot residue को सबसे बेस्ट वे से आप किस में एग्जामिन कर सकते हैं, कैसे एग्जामिन करके स्टडी कर सकते हैं? तो यहाँ पे कुछ मेथड्स आपको दिए हुए हैं। सो इसका करेक्ट आंसर है SEM E D X. SEM E D X क्या है? स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, किसके साथ? Coupled with E D x. ठीक है, एक्सरे डिस्पर्सिव मेथड्स जो होते हैं उसमें आप क्या करते हो, सेम के साथ इसे कपल करते हो और गन शॉट रेसिड्यू को आप बहुत ही अच्छे वे से एनालाइज और स्टडी कर सकते हो with SEM E D X. Okay, next question, find the missing term 6 23 40 blank 74। ठीक है, सो करेक्ट आंसर है 57। सो 6 और 23 में कितना स्पेस है? सो 6 एंड 23, 6 माइनस 23 करके देख लेते हैं। 6 माइनस 23 तो 17 का गैप है। 23 माइनस अगर हम 40 करें तो भी 17 का गैप है। सो 40 और इस मिसिंग लिंक के बीच, बीच भी कितना होगा गैप? 17 का ही गैप होगा। सो हम क्या करेंगे, 40 प्लस 17, सो 40 प्लस 17 कितना हुआ, 57 हुआ। तो पॉसिबली 57 ही आपका क्या है, मिसिंग लिंक है। सो अब इनके बीच भी डिफरेंस 17 का ही होगा, 57 और 74 में भी 17 का ही डिफरेंस। 57 माइनस 74 कर लो तो इनके बीच भी अब 17 का ही डिफरेंस है। तो हर एक नंबर के बीच में 17 का डिफरेंस है। That's why option 4 is the correct option. ठीक है, let's move to the next question. Question number 5, according to Beer Lambert law on which of the following does absorbance not depend? किसके बेसिस पे अब्जॉर्बेंस डिपेंड नहीं होता है? देखो जो बियर लैम्बर्ट लॉ है उसमें मैंने क्या बताया था, ये क्या करता है, जो बियर और लैम्बर्ट लॉ है टुगेदर किस पे डिपेंड करता है, जो अब्जॉर्प्शन है मटेरियल का वो थिकनेस पे, मतलब पाथ लेंथ पे और थिकनेस पे, बेसिकली डेंसिटी पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सोल्यूशन कॉन्सेंट्रेशन, बिल्कुल सोल्यूशन कॉन्सेंट्रेशन पे डिपेंड करेगा। इसके अलावा of course extension coefficient, distance of the light has travel through the sample. Of course मैंने क्या बोला, डिस्टेंस और थिकनेस या कॉन्सेंट्रेशन की मैं बात कर रही थी, ये बेसिक बीयर और लैम्बर्ट लॉ होता है। कलर ऑफ द सोल्यूशन पे बिल्कुल भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपका कोई भी काला पीला सोल्यूशन हो उससे बिल्कुल भी हमें अब्जॉर्प्शन पे कोई इफेक्ट नहीं आता है according to Beer Lambert law. That's why option first is the correct option. Let's move to the next question. Question number 6. Which of the following deals with the study of insects? So entomology एक ऐसी ब्रांच है जो कि किससे डील करती है, स्टडी ऑफ इंसेक्ट्स से डील करती है, ठीक है। This is just study of insects, entomology. जब ये इंसेक्ट्स को आप यूज करोगे किसी का पीएमआई पता करने में, मतलब पोस्टमार्टम इंटरवल पता करने में, या फिर कॉज ऑफ डेथ पता करने में, तो ये क्या कहलाएगी, तब ये कहलाएगी फोरेंसिक एंटोमोलॉजी। फोरेंसिक एंटोमोलॉजी हो जाएगी। जब आप इंसेक्ट्स की knowledge, postmortem interval, cause of death, ये सारी चीज़ों को पता करने के लिए यूज़ करोगे तो वो फोरेंसिक एंटोमोलॉजी हुई। Just normal study of insect is what entomology, normal entomology, not forensic entomology, ठीक है। Now CDTI stands for, basic full form है central detective training institute. Next question, what is the portion of earth in our, what is the position of earth in our solar system? तो ये भी बहुत बेसिक क्वेश्चन है, जब छोटे बच्चे हो तब से पढ़ रहे हो कि हमारी जो पोजीशन है सोलार सिस्टम में वो थर्ड नंबर पे है। Next question, CFSL Delhi comes under which of the following? So जो सीएफएसएल है दिल्ली की वो सीबीआई के अंदर में आती है, आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा जितने भी फॉरेंसिक लेबोरेटरीज हैं, सेंट्रल फॉरेंसिक लेबोरेटरीज, वो डीएफएसएस के अंदर में आती है, ठीक है। सो जो दिल्ली की लेबोरेटरी है, दिल्ली में भी दो लेबोरेटरी है, ठीक है। सो उसमें से जो एक है जो सेंट्रल फॉरेंसिक लैब है वो सीबीआई के कंट्रोल में है, बाकी जो, जो दूसरी वाली जो रोहिणी में है लैब, फॉरेंसिक लैब, वो डीएफएसएस के अंदर में आती है। Next question, question number 10. Ramesh while going to, uh, his driver 4 kilometer to south, then moves to the left again, drives three, uh, 3 kilometer, how far he is from the starting point? ठीक है, डायरेक्शन का क्वेश्चन है। डायरेक्शन के क्वेश्चन में ईस्ट वेस्ट बना लिया करो, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ, ठीक है। ये हमने डायरेक्शन बना लिया। जो रमेश है वो 4 किलोमीटर साउथ की साइड पे मूव करता है, तो लेट्स से ये पॉइंट बना लो, और ये कितना किलोमीटर हो गया, ये 4 किलोमीटर कौन सी साइड में, साउथ की साइड में। देन ही मूव्स लेफ्ट। अब देखो इस साइड लेफ्ट कैसे हुआ, अपने आप को इस डायरेक्शन में फेस करके, साउथ की साइड में फेस करके पोजीशन करो, और उसके बाद सोचो कि आपका लेफ्ट कितना हुआ, इधर हुआ लेफ्ट, तो ये 3 किलोमीटर्स, 3 kilometres, ठीक है। सो वो अपने स्टार्टिंग पॉइंट से कितना दूर है, देखो ये ट्रायंगल बनता है। अब इस डिस्टेंस को आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे, आप इस डिस्टेंस को आइडेंटिफाई करोगे टोटल 3 किलोमीटर एंड 4 किलोमीटर को। ओके, तो यहाँ पे ट्रायंगल बन रहा है, आप इसको कैसे कैलकुलेट करोगे, पाइथागोरस थ्योरम से करोगे, ठीक है। सो, uh, let's say इसको आप एंगल मार लो, uh, ओ, ये ए और ये बी, ठीक है। सो यहाँ पे मैंने नेमिंग कर दी है। अब हमें क्या करना पड़ेगा, इसका जो फॉर्मूला है वो ओ बी का square is equal to O A का स्क्वायर प्लस ए बी का स्क्वायर होगा। सो यहाँ पे देखो हमें क्या पता करना है, ओ और बी इसके बीच का डिस्टेंस हमें मालूम नहीं है। सो ओ बी का स्क्वायर रहने दो। ओ ए क्या है, ओ से ए है 3 किलोमीटर्स, तो 3 का स्क्वायर प्लस ए बी क्या है 4 किलोमीटर्स, इसका स्क्वायर, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन प्लस फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, ये क्या होगा 25। अब ये ओ बी का स्क्वायर है, स्क्वायर को हटाओगे तो ये अंडर रूट पे चला जाएगा and O B is equal to 5। इसी वजह से आपका जो आंसर है वो 5 है। Next question, thin layer chromatography is a type of what type of chromatography? बहुत इजी स्ट्रेट क्वेश्चन है। जो थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी होता है वो absorption type of photogra-, absorption type of chromatography होता है। स्टैटिस्टिक्स किसे कहते हैं हम? Statistics is normally distributed population characteristics unknown या सैम्पल कैरेक्टरिस्टिक। तो जो स्टैटिस्टिक्स होता है वो आपका सैम्पल कैरेक्टरिस्टिक्स होता है। Next question, question number 13, what is the full form PDF file? PDF file हम हमेशा यूज़ करते हैं, बनाते भी रहते हैं। इसका फुल फॉर्म क्या है? ये भी आपके जीके का क्वेश्चन है, पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। इसका करेक्ट आंसर क्या है? Portable document format. Next question, question number 14, who is known as father of question document? बहुत straight and easy common question है ये। फादर ऑफ डॉक्यूमेंट किन्हें कहते हैं हम? अल्बर्ट एस ऑसबॉर्न को कहते हैं। इन्होंने बुक लिखी थी जिसे हम कहते हैं क्वेश्चन डॉक्यूमेंट, और 1900s में ये बुक आई थी, स्पेसिफिकली 1909 में ये बुक इन्होंने पब्लिश करी थी। Next question, 4 R rule of glass fracture is related to, किस फ्रैक्चर से रिलेटेड होता है? ये रेडियल मार्क से रिलेटेड होता है। 4 आर रूल किससे? रेडियल फ्रैक्चर से। दो तरीके के फ्रैक्चर्स होते हैं, एक तो रेडियल फ्रैक्चर होता है, एक होता है concentric fracture. So for example अगर ये आपका ग्लास पीस है और यहाँ पे बुलेट लगी तो यहाँ से जो मार्क्स निकलेंगे इनको हम कहते हैं रेडियल मार्क्स, ठीक है। इम्पैक्ट ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहा तो क्या होंगे, कॉन्सेंट्रिक मार्क्स भी बनेंगे जो इस तरीके से बनते हैं, इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से जो मार्क्स बनते हैं वो कॉन्सेंट्रिक मार्क्स होते हैं। और थ्री आर रूल क्या कहता है? Three R rule, four R rule क्या कहता है? जो रिजेस होती हैं इनको हम कहते हैं रिजेस, ये जो फ्रैक्चर्स बन रहे हैं द रिजेस, या फिर हम इसको वॉर्लर नाइन भी बोलते हैं रेडियल फ्रैक्चर में। The ridges in radial cracks nearest the point of impact are created at the right angle on the side of opposite which is near to the impact. ये बेसिकली आपका फोर आर रूल होता है ग्लास फ्रैक्चर का, ठीक है। So this is about radial fracture. Next question, NCRB stands for. NCRB का फुल फॉर्म सभी को पता है, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो। एक बार फोर आर रूल में लिख देती हूँ that ridges, ridges created at the radial fracture कहाँ पे बनते हैं? राइट एंगल पे बनते हैं। कहाँ पे? अपोजिट साइड पे, अपोजिट साइड पे बनेंगे और किस साइड पे? रियर साइड पे। तो फोर आर हो गया, one two three four, four R से, इसी वजह से इसे हम फोर आर रूल कहते हैं, ठीक है। समटाइम्स आपको थ्री आर रूल के नाम से भी देखने को मिलेगा, radial fracture makes right angle at the rear side of the impact. Okay, next question, question number 17. Identification system based on anthropometry is known as Bertillonage because Alphonse Bertillon ने इसे इन्वेंट किया था. Which of the following is not associated with formal recognition of competence of the confirmatory assessment body by NABAL? So it is timely promotion of the employees. ये associated properly नहीं है. Okay, next question, question number 19, section 45 of Indian Evidence Act 1872 defines opinion of expert. बहुत ही common, बहुत ही repetitive straight question है. IEA मतलब Indian Evidence Act से section 45, ठीक है. Next question, question number 20, SARS CoV-2 stands for, इसका फुल फॉर्म होता है severe acute respiratory syndrome corona virus 2, ठीक है। ये 2022 में पेपर हुआ था, तो आपको जनरल नॉलेज में कोविड के क्वेश्चंस, इसके अलावा कोविड के वैक्सीन के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। So here we are done with twentieth question everyone. Question number 21 से लेके 30 तक हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे एंड नेक्स्ट 30 क्वेश्चंस करने के बाद we will be done with our first 50 questions of section A, किसका? FACT Plus का। Okay, so we were discussing section A of section A of FACT Plus examination जो 20th March 2022 को कंडक्ट कराई गई थी। I hope this video is helpful everyone. अगर ये हेल्पफुल है so do click the like button, share this video with your friends and do not forget to join our classes in the application. Link is in the description. App का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। If you want to get in touch with us, WhatsApp support number भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So see you guys in the next video. Till then take care, bye bye.